हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सांत एवं असांत भिन्नों को सीखेंगे कि सांत भिन्न किसे कहते हैं एवं असांत भिन्न किसे कहते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ भिन्न का मतलब ही होता है परिमेय संख्या, तो आप इसमें कंफ्यूजन मत रहिएगा कि परिमेय संख्या किसे कहते हैं, भिन्न किसे कहते हैं। भिन्न को ही हम एक परिमेय संख्या कहते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, सांत एवं असांत भिन्न को समझने से पहले इसके बेसिक कंसेप्ट को समझते हैं। यदि आप इसके बेसिक कंसेप्ट को समझ लेते हैं तो आपको सांत एवं असांत भिन्न पहचानने में कोई किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्रेंड्स, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आपको वीडियो के लास्ट में ये भी बताएंगे कि आप चुटकियों में किसी भी परिमेय संख्या को देखकर आप कैसे पता कर सकते हैं कि वो सांत भिन्न है या नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने लिखा है ये सांत भिन्न। देखिए यहाँ सांत भिन्न का यहाँ पे कोष्टक में लिखा है अंत होने वाली, यानी अंत होने वाली का मतलब होता है कि यहाँ पे देखिए एक भिन्न अर्थात एक परिमेय संख्या है, जब इसके हर का जब अंश में भाग दिया जाए तो वो संख्या दशमलव के बाद पूरी पूरी कहीं ना कहीं विभाज्य हो जाए। यदि वो संख्या पूरी पूरी विभाज्य होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, सांत भिन्न अर्थात अंत होने वाली संख्या कहते हैं। फ्रेंड्स, चलिए इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। देखिए यहाँ पे तीन बटा के आठ है, अर्थात आठ का भाग तीन में दीजिए। देखिए यहाँ पे देते हैं, आठ का भाग किस में देना है, तीन में, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स, आठ का भाग आप कहेंगे कि तीन में नहीं जाता है तो क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे, दशमलव ले लेंगे। जैसे ही यहाँ पे दशमलव लगेंगे तो यहाँ पे एक ज़ीरो बढ़ा सकते हैं। अब आठ का पहाड़ा इस प्रकार पढ़िए कि तीस आए या इससे कम है, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखिए आप जब पहाड़ा पढ़ेंगे तो आठ त्रि के चौबीस, यानी तीन बार जाएगा, तीन यहाँ पे लिखिए, चौबीस को यहाँ पे लिख लीजिए। चलिए इसे माइनस कीजिए। देखिए आप यहाँ पे घटाते हैं तो यहाँ दस में से चार जगह छः, यहाँ पे कैंसिल। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे छः आ गया। यदि एक बार दशमलव लगा देते हैं उसके बाद आवश्यकता के अनुसार जितना जीरो चाहे बढ़ा सकते हैं, तो यहाँ एक और जीरो बढ़ा लीजिए। आठ का टेबल पढ़िए, आठ सत्ते छप्पन होगा, छप्पन ले लीजिए। अब यहाँ पे माइनस कीजिए, देखिए यहाँ पे चार बचेगा, यहाँ पे कट जाएगा, फिर जीरो बढ़ा सकते हैं। आठ पाँचे चालीस, यहाँ पे चालीस लिख लीजिए। देखिए जीरो कट गया। देखिए फ्रेंड्स ये दशमलव के बाद तीन अंक तक जाने के बाद ये पूरी पूरी विभाज्य हो गया। जब ये पूरी पूरी विभाज्य होता हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, शांत भिन्न अर्थात सांत परिमेय संख्या कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए एक बटा के दो लिखा है ना, यानी कि दो का भाग एक में देना है तो कैसे देंगे, दो यहाँ पे लिखेंगे और एक को यहाँ पे लिखेंगे। ठीक, यहाँ पे देखिए दो का भाग एक में नहीं जाएगा तो यहाँ पे दशमलव बढ़ाएंगे तो यहाँ पे एक जीरो बढ़ जाएगा। देखिए दो पाँच दस।
ठीक, देखिए ये क्या होगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे कट जाएगा। दशमलव के बाद देखिए पूरी पूरी विभाज्य हो गया। ये जब पूरी पूरी विभाज्य हो जाता है तो इसे हम क्या कहते हैं, सांत भिन्न कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब अशांत भिन्न को समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स यह लिखा है अशांत भिन्न। अशांत भिन्न का मतलब होता है अंत न होने वाली, ठीक है। अर्थात जब फ्रेंड्स हम हर का भाग इसके अंश में देते हैं तो वो संख्या दशमलव के बाद पूरी पूरी विभाज्य नहीं होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, अशांत भिन्न। तो फ्रेंड्स यदि आपको अशांत भिन्न का परिभाषा समझ में आ गया होगा तो आप देखिए इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। फ्रेंड्स आप वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें, आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि ट्रिक्स कैसे पहचान सकते हैं। ये सबसे बेसिक कंसेप्ट है, ठीक है। देखिए ये इसका भाग यानी कि हर का भाग दे, तीन का भाग किस में देना, एक में, तो कैसे देंगे, तीन यहाँ पे लिखेंगे और एक को यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे बना लीजिए, ठीक। देखिए फ्रेंड्स तीन का भाग एक में जाएगा तो आप बोलेंगे कि नहीं, तो फ्रेंड्स वही काम करेंगे, यहाँ पे दशमलव लिखेंगे, जैसे ही यहाँ पे दशमलव उतरेगा तो यहाँ पे एक जीरो बढ़ा लेंगे। अब तीन का भाग टेबल पढ़िए, देखिए आप जब टेबल पढ़ेंगे तितली के नौ, ठीक। देखिए दस में से नौ जाएंगे तो एक बचेगा, यहाँ पे माइनस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिर एक जीरो बढ़ा सकते हैं, देखिए जीरो बढ़ा लीजिए। अब तीन का तितली के नौ, ठीक। देखिए यहाँ पे घटाइए एक आएगा, फिर एक जीरो बढ़ा सकते हैं, एक जीरो बढ़ा लीजिए, तितली के नौ, माइनस कर लीजिए, दस में से नौ हो गया एक। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि दशमलव के बाद आप तीन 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 इसकी पुनरावृत्ति हो रही है, यानी कि यही संख्या आ रही है। तो दशमलव के बाद जब किसी संख्या की पुनरावृत्ति होने लगे तो वो भी संख्या एक असांत भिन्न कहलाती, अर्थात वो संख्या पूर्ण रूप से कटेगी नहीं, यानी पूर्ण रूप से विभाज्य नहीं होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या आपको पता चला कि जब हर का भाग अंश में देते हैं तो अंश में देने के बाद यदि दशमलव के बाद किसी संख्या की पुनरावृत्ति होने लगे अर्थात वो पूर्ण रूप से ना कटे तो उसे हम क्या कहते हैं, असांत भिन्न। तो ये एक बटा के तीन क्या हो जाएगा, आपका असांत भिन्न होगा। चलिए अगला एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए दो बटा के यहाँ पे कितना लिखा है, ग्यारह। अभी ग्यारह का भाग देते हैं। चलिए फ्रेंड्स इसी प्रकार ग्यारह के किस में देना है, दो में, तो दो यहाँ पे लिख लीजिए। और देखिए अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे दशमलव, देखिए ग्यारह का भाग दो में नहीं जाएगा तो क्या करेंगे, यहाँ पे दशमलव लगाएंगे, यहाँ पे एक जीरो बढ़ा लेंगे। देखिए ग्यारह का टेबल पढ़िए जो बीस है या इससे कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखिए पढ़ेंगे तो आप कहेंगे ग्यारह की जब ग्यारह होगा। अब यहाँ से माइनस कीजिए, इसको घटाइए तो कितना बचेगा फ्रेंड्स, आपका नौ बचेगा। अब देखिए यहाँ पे कट जाएगा। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, फिर जीरो बढ़ा सकते हैं, तो देखिए ग्यारह अट्ठासी होगा। अब यहाँ पे माइनस कीजिए, देखिए यहाँ पे दो बच जाएगा, यहाँ पे कट जाएगा। अब क्या करें, फिर जीरो बढ़ा सकते हैं, देखिए ग्यारह के यम ग्यारह होगा, माइनस कीजिए, जब माइनस करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे कितना बचेगा, नौ बचेगा, फिर माइनस, यहाँ पे फिर जीरो बढ़ा सकते हैं, ग्यारह अट्ठासी होगा।
माइनस कर लीजिए, जब माइनस घटाएंगे तो कितना होगा, दो। देखिए फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि दशमलव के बाद एक आठ है, फिर एक आठ है, यानी कि एक आठ का पुनरावृत्ति होने लगा, ठीक है। जैसे ही एक आठ का पुनरावृत्ति होगा तो इसका मतलब समझ में आएगा कि ये संख्या पूर्ण रूप से नहीं कटेगी। जब ये संख्या पूर्ण रूप से नहीं कट, दशमलव के बाद पूर्ण रूप से नहीं कटेगी तो इसे हम क्या कहेंगे, कहेंगे कि असांत भिन्न, अर्थात दो बटा के ग्यारह जो संख्या है ये कौन सी संख्या है, असांत भिन्न, अर्थात असांत परिमेय संख्या भी कह सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स इसको आप ट्रिक से समझते हैं कि आप किसी भी परिमेय संख्या को देख के आप कैसे पता सक पता कर सकते हैं कि वो शांत भिन्न है या अशांत भिन्न। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है शांत अशांत भिन्न। अभी हम ऊपर जो पढ़ रहे थे वो बेसिक कंसेप्ट शांत अशांत का सीख रहे थे। अब इसको ट्रिक से पहचानना होगा तो कैसे पहचानेंगे। देखिए फ्रेंड्स जब भी इसके हर का गुणनखंड करेंगे, देखिए ये हर है, ठीक, हर का गुणनखंड करने के बाद यदि दो और पाँच, दो या पाँच में से दो आ जाए हर में या पाँच आ जाए गुणनखंड करने के बाद, तो वो जो संख्या होती है शांत भिन्न होती है। इसके अलावा यदि हर में दो और पाँच नहीं आता है तो उसे हम क्या कहते हैं, अशांत भिन्न कहते हैं, ठीक है। क्या कहें आपको बताए हैं फ्रेंड्स, यदि हर में आप गुणनखंड करते हैं हर का, तो यदि दो आता है पाँच आता है हर में तो उसे हम शांत भिन्न कहेंगे। यदि दो और पाँच नहीं आता है तो उसे अशांत भिन्न कहेंगे। चलिए इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। देखिए जैसे आठ है, इसका जब गुणनखंड करेंगे तो कितना आएगा, दो गुणे दो गुणे दो, दो दुना के चार दुना के आठ, इसके हर में कितना आ रहा है, दो आ रहा है ना, तो ये जो परिमेय संख्या है क्या है, शांत भिन्न है, ठीक। अब इसका देखिए जब दस का गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे पाँच होगा, ठीक, यहाँ पे दो और पाँच दोनों साथ में आ जा रहा है तो इसका मतलब ये भी क्या आ जाएगा, शांत भिन्न होगा। और यहाँ पे गुणनखंड करने की आवश्यकता ही नहीं है, इसलिए कि इसका पाँच ही गुणनखंड होगा। तो यहाँ पे इसके हर में कितना लिखा है, पाँच लिखा है, तो पाँच लिखा है तो ये क्या हो जाएगा, शांत भिन्न ही होगा। तो फ्रेंड्स आपको क्या याद रखना है, बस आप याद रखिएगा यदि हर में दो आता है या पाँच आता है या दोनों संख्या भी आ जाती है तब भी वो शांत रहता है, ठीक है। लेकिन दो और पाँच ना आए तो उससे हम क्या कहते हैं, आसान। जैसे यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे देखिए चार बटा नौ है तो इसका गुणनखंड करेंगे तो तीन बट तीन तीन होगा, इसमें देखिए दो और पाँच आया है नहीं, ये क्या हो जाएगा, अशांत भिन्न होगा। देखिए फ्रेंड्स ये इसका गुणनखंड क्या होगा, सात ही होगा। इसका क्या हो जाएगा कि देखिए यहाँ पे भी दो पाँच हर में नहीं आ रहा है तो ये भी क्या हो जाएगा, एक अशांत भिन्न है। और देखिए तेरह है, तेरह का गुणनखंड तेरह ही होगा, इसके हर में भी कहीं आ रहा है दो या पाँच तो आप बोलेंगे नहीं, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, एक अशांत भिन्न होगा। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो जितना भी संख्या लिखा है परिमेय संख्या, ये सब अशांत है, जबकि यहाँ पे जो लिखा है ये सब शांत है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हम किसी भी परिमेय संख्या को हर को देख के हम पता कर सकते हैं कि वह शांत भिन्न है या अशांत भिन्न है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।